तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का JOBGAR STUDY चैनल का फिर से। तो आज के इस वीडियो में हम light reflection and refraction class 10 के NCERT बुक की जो Example है हमारे वहाँ पे टोटल चार Example है लाइट के चैप्टर में। जैसे कि आप सभी को पता है दो Example है हमारे मिरर से एंड दो Example है हमारे लेंस से। तो इस वीडियो में हम दोनों मिरर वाले एंड दोनों लेंस यानी कि चार के चार Example इस बुक के ऊपर जो है उसको इस वीडियो में हम करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का हमारी वीडियो। पीडीएफ जरूर आपको मिल जाएगा। एंड हाँ, जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो हम यहाँ पे चार Example को देखने वाले हैं, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। पीडीएफ के लिए Telegram ग्रुप को ज्वाइन करिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला सवाल स्क्रीन पे, एक कन्वेक्स मिरर। कन्वेक्स मिरर आप समझते हैं दोस्तों, कन्वेक्स मिरर क्या होता है, जिसके अंदर वाली पार्ट शेडेड रहती है कि नहीं, इस प्रकार के कन्वेक्स मिरर है। जब भी हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखते हैं तो इमेज जो दोस्तों अंदर की तरफ पे बनता है, है कि नहीं, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, है क्या। तो यहाँ पे देखते हैं दोस्तों, कहा गया इस सवाल में convex mirror used for rear view mirror and automobile. Automobile में रियर व्यू मिरर क्यों यूज़ किया जाता है ये सब हम ऑलरेडी बता चुके हैं आपको। एंड यहाँ पे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं तो सबसे पहले गिवन चीज़ें लिख लेते हैं। तो यहाँ पे सवाल में कहा गया है a convex mirror use for rear view mirror on automobile has a radius of curvature of 3 metre, यानी कि यहाँ पे रेडियस ऑफ कर्वेचर दोस्तों दिया कितना, 3 मीटर का। तो दोस्तों यहाँ से देखा जाए रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको दे दिया गया है किसका, कन्वेक्स मिरर का। आपको पता है कन्वेक्स मिरर की जो फोकल लेंथ होती है ये राइट साइड होती है एंड रेडियस ऑफ कर्वेचर इस साइड होती है, यानी कि जो ये रेडियस ऑफ कर्वेचर है ये पॉजिटिव में होगा, है कि नहीं। तो जब रेडियस ऑफ कर्वेचर पॉजिटिव में होगा तो फोकल लेंथ भी यही होगा। तो फोकल लेंथ आपको पता है हाफ होती है रेडियस ऑफ कर्वेचर की, यानी कि थ्री बाई टू कम कर देते हैं दोस्तों, तो यानी कि हमारे पास one point five, one point five metre आ गया क्या दोस्तों, फोकल लेंथ आ गया हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कहा गया if a bus is located at 5 metre from this mirror, यानी कि बस को, बस जो है 5 मीटर दूर है। आपको पता है कन्वेक्स मिरर है, ये है इसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस, तो ऑब्जेक्ट कहाँ रहेगी, हमेशा ऑब्जेक्ट हमारी लेफ्ट साइड में ही रहती है ना। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहाँ पे दिया गया है, यानी कि यू बराबर आपको यहाँ पे कितना दिया गया है, 5 मीटर दिया गया है। तो आपको पता है ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट साइड में हम पुट करते हैं, तो ऑब्जेक्ट की जो साइन होगी साइन कन्वेंशन के अनुसार यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगी, क्योंकि एक्स डैश को फॉलो कर रहा है। तो यू हमारे यहाँ पे आ गया। अब हमको यहाँ पे दोस्तों v का वैल्यू नहीं दिया गया है, उसको हम निकाल लेंगे यहाँ पे। और साथ ही साथ यहाँ पे आप क्वेश्चन पे देखेंगे तो यहाँ पे कहा जा रहा है find the position, nature and size of the image, यानी कि साइज ऑफ द इमेज भी आपको कहा जा रहा है, तो यानी कि एच डैश भी आपको इस सवाल में निकालनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको पता है मिरर फार्मूला क्या है, वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U है हमारे पास। तो हमारे पास यहाँ पे दोस्तों सारी चीज़ें हमको निकालनी है, वन बाई यू, तो वन बाई वी को हम यहाँ पे साइड कर देते हैं, तो यहाँ पे हमारे क्या आ जाएगा one by F minus one by U. तो इसको हम आगे करेंगे दोस्तों one by V, this implies one by V बराबर हमारे पास वन बाई फोकल लेंथ कितनी है, फोकल लेंथ हमारे पास आ गई 1.5 मीटर माइनस वन बाई यू हमारे पास कितना है माइनस फाइव, तो इसको हम कर देंगे ब्रैकेट में। दिस इम्प्लाइज फिर से वन बाई भी बराबर, अब देखिए यहाँ पे ये पॉइंट फाइव है ना, इसको हम टेन बाई फिफ्टीन लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, जरूर लिख सकते हैं। एंड यहाँ पे माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, यानी कि वन बाई फाइव हो गया हमारे पास। फिर से this implies one by V हम यहाँ पे निकालेंगे दोस्तों, एलसीएम अगर जब हम ले लेंगे तो एलसीएम हमारे पास पंद्रह आ जाएगा, है कि नहीं, और यही जाएगा यहाँ पे दस बार में प्लस फाइव थ्री जाए फिफ्टीन, यानी कि थ्री टाइम में। तो हमारे पास यहाँ क्या क्या आ रहा है, दिस इम्प्लाइज यानी कि वन बाई भी बराबर हमारे पास आ गया। यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो तेरह बाई पंद्रह आ गया। इसी को दोस्तों हम लिख सकते हैं वी बराबर फिफ्टीन बाई थर्टीन, एंड इसी को हम क्या लिख सकते हैं, वी की वैल्यू, वी की वैल्यू हम यहाँ पे लिख सकते हैं वन पॉइंट वन फाइव मीटर। तो हमारे पास यहाँ पे v का वैल्यू दोस्तों निकल करके आ गया है 1.15 मीटर। तो यहाँ पे देखिए इमेज जो हमारे बनती है, इमेज डिस्टेंस वो राइट साइड में बनती है, तो यानी कि यहाँ पे साइन कन्वेंशन के अनुसार ये एक्स एक्सिस को फॉलो कर रही होगी, तो यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगी, है कि नहीं। तो हमारे पास यहाँ पे v की वैल्यू आ गई है। अब दोस्तों हम यहाँ पे देख लेते हैं, यानी कि आपको यहाँ पे कहा गया था क्वेश्चन में, यहाँ पे देखिए फाइंड द पोजीशन, तो पोजीशन आपको पता चल गया कितना दोस्तों 1.15 metre to the right side of the mirror, यानी कि मिरर यहाँ पे है तो इसके राइट साइड में 1.15 मीटर में इमेज बनी है, इमेज की आपको डिस्टेंस मिल गई है, है कि नहीं। एंड नेचर आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों, नेचर आपको पता है राइट साइड में जब भी नेचर बनती है तो नेचर यहाँ पे क्या हो जाएगा, नेचर हमारे यहाँ पे हो जाएगा वर्चुअल। आपको पता है वर्चुअल कब बनती है, ठीक है, वर्चुअल एंड इरेक्ट, है कि नहीं। वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनता है हमारा हमेशा कन्वेक्स मिरर के केस में। नेचर हो गया, अब साइज हम निकाल लेते हैं तो मैग्निफिकेशन के अनुसार हम साइज निकालेंगे, आपको पता है v बाई यू, मिरर के लिए माइनस लगती है तो माइनस we, यानी कि v की वैल्यू 1.15 आई है बाई, इसको माइनस में लेंगे एंड यू, यू ऑलरेडी हमारा माइनस फाइव है तो इसको हम कर देते हैं माइनस फाइव। इसी को हम लिख सकते हैं वन वन फाइव, पॉइंट हटा देते हैं तो नीचे में हम पॉइंट के बदले दो जीरो भेज देंगे, तो इसको हम काट लेते हैं फाइव <clears throat> फाइव से काट लेते हैं, ठीक है, तो फाइव हंड्रेड टाइम में एंड फाइव फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यानी कि हमारे यहाँ पे आ रहा है ट्वेंटी थ्री बाई हंड्रेड। इसी को हम लिख सकते हैं जीरो पॉइंट टू थ्री, है कि नहीं, और ये भी हमारे किस में आ रहा है, प्लस में आ रहा है, है कि नहीं। तो हमारे पास यहाँ पे मैग्निफिकेशन भी निकल करके आ चुका है। यानी यहाँ पे हम चाहते हैं तो हाई, अब यहाँ पे देखा जाए तो हम यहाँ पे हाइट ऑफ इमेज भी निकाल सकते हैं, यानी कि H by H dash by H बराबर हमारे पास कितना आ गया मैग्निफिकेशन 0.23 आ गया, तो एच डैश बराबर होगा 0.23 इंटू एच, यानी कि जो हमारे इमेज जो यहाँ पे बनेगा 0.23 गुना हाइट के बनेगा, यानी कि जो ऑब्जेक्ट की हाइट है उससे 0.23 गुना बनेगा। यानी कि यहाँ पे हम देख रहे हैं, ठीक है, यानी कि इमेज जो हमारे यहाँ पे बनता है, इमेज हमेशा हमारा छोटा बनता है, यानी कि इमेज लिखते हैं हम यहाँ पे, image is smaller smaller by Factor 0.23 of the height of object. तो उम्मीद है आपको ये क्लियरली समझ में आया होगा। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट सवाल की तरफ। अगले सवाल की तरफ देखिए, यहाँ पे कहा गया है an object 4 centimetre in size is placed at 25 centimetre in front of concave mirror. यहाँ पे अब केस जो आया है ये केस हमारा है किसके लिए, कनकेव मिरर के लिए, यानी कि यहाँ पे हमने किसने लिया है, कनकेव मिरर को लिया है। यहाँ पे कहा गया, कहा जा रहा है ना object 4 centimetre in size, object की साइज बताई गई, यानी कि क्या है हमारा height of image, height of object, यानी कि 4 सेंटीमीटर की ऑब्जेक्ट है। <clears throat> Is placed at 25 centimetre in front of concave mirror, यानी कि कनकेव मिरर के फ्रंट में, यानी कि ये आपको क्या दिया गया है, ये आपको दिया गया यहाँ पे यू, यानी कि यू बराबर हमारा हो गया 25 सेंटीमीटर। आपको पता है ऑब्जेक्ट हमेशा निगेटिव में रहती है, object distance in front of concave mirror of focal length 15 centimetre. तो देखिए आपको पता है कनकेव मिरर के केस में फोकल लेंथ यहाँ पे होता है, यहाँ पे होती है सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो फोकल लेंथ भी होगा, ये भी हमारा किस में होगा, ये भी हमारा माइनस में होगा, तो माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर हम यहाँ पे लिख लेते हैं। अब यहाँ पे कहा जा रहा है at what distance from the mirror should a screen be placed in order to obtain a sharp image. ऐसे कौन से डिस्टेंस में हमें यहाँ पे स्क्रीन को प्लेस करना है कि हमें यहाँ पे शार्प इमेज देखने को मिल जाए, यानी कि यहाँ पे आपको क्या पूछा जा रहा है, इमेज डिस्टेंस पूछा जा रहा है, यानी कि वी डैश, वी बराबर व्हाट आपको निकालना है। आगे देखिए find the nature and size of the image, यानी कि आपको यहाँ पे एच डैश भी निकालने के लिए कहा गया है। तो हमारे पास सारे फार्मूला है, उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो हमारे पास फार्मूला क्या है दोस्तों, वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U. <clears throat> फिर से हमें वन बाई वी निकालनी है। This implies one by V बराबर हम यहाँ पे करते हैं one by F minus one by U. This implies one by V बराबर वन बाई एफ कितना हमारे पास, one by minus fifteen minus one by U कितना हमारे पास पच्चीस, तो ये भी माइनस में है। तो इसी के बाद दोस्तों हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप करते हैं, यानी कि वन बाई वी बराबर हमारे पास आ जाएगा वन बाई माइनस फिफ्टीन, ये हमारा प्लस हो जाएगा बाई ट्वेंटी फाइव। तो एलसीएम हम यहाँ पे ले लेते हैं, वन बाई वी बराबर एलसीएम हमारे पास यहाँ पे सेवेंटी फाइव हो जाएगा। तो फिफ्टीन फाइव जा, फिफ्टीन फाइव टाइम जाएगी तो माइनस फाइव प्लस फिर ट्वेंटी फाइव कितने टाइम जाएगी, थ्री टाइम जाएगी, यानी कि वन बाई वी बराबर यहाँ पे हमारे पास दोस्तों हो जाएगा टू बाई सेवेंटी फाइव होगा कि नहीं होगा, ये होगा किसमें, माइनस में। <clears throat> कोई दिक्कत दोस्तों, किसी को किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसी को दिस इम्प्लाई हम लिख सकते हैं v बराबर माइनस सेवेंटी फाइव बाई टू, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं दोस्तों thirty seven point thirty seven point five लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, किस में, माइनस में। तो v की वैल्यू हमारे पास दोस्तों यहाँ पे निकल करके आ गई, यानी कि इमेज और स्क्रीन को हम कितने मीटर दूर में, कितने सेंटीमीटर दूर में हमें यहाँ पे पहुँचाना चाहिए, यानी कि यहाँ पे हम लिख सकते हैं this implies screen should Be placed 37.5 centimetre in front of mirror. यानी कि ये जो मिरर है स्क्रीन को कहाँ पे प्लेस करनी चाहिए, 37.5 सेंटीमीटर दूर में, ठीक है नहीं, यानी कि यहाँ कहीं इससे दूर, ठीक है। तो ये तो दोस्तों हमारे पास निकल के आ गया। आपको यहाँ पे पूछा गया था एट व्हाट डिस्टेंस, यानी कि वी के वैल्यू हमारे पास आ गई। अब यहाँ पे हमें देखना चाहिए, इस सवाल की तरफ हम ध्यान देंगे तो आपको यहाँ पे find the size of the image, size पूछा गया था। तो इस, दिस, इस पर हम लिख सकते हैं दोस्तों साइज हम कैसे निकालते हैं मैग्नीफिकेशन के अनुसार, तो यानी कि एच डैश बाई एच बराबर मैग्नीफिकेशन, यही ना लिखते हैं दोस्तों। मैग्नीफिकेशन को हम क्या लिख सकते हैं, वी बाई यू, यानी कि माइनस वी बाई यू, ये लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, ये फॉर्मूला है हमारे पास मैग्नीफिकेशन का, है कि नहीं। तो एच डैश हमें यहाँ पे निकालना है दोस्तों बराबर minus V by U into H. H <clears throat> क्या है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। तो एच डैश बराबर हमारे पास यहाँ पे माइनस वी माइनस वी, यानी कि वी का वैल्यू हमारे पास निकल के आ गया माइनस माइनस वी, यानी कि यहाँ पे 37.5 प्लस में बाई यू, यू हमारे किस में है, माइनस में है, तो माइनस पच्चीस गुना में हाइट हमारे पास कितना है, 4 सेंटीमीटर। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों तो हम हमारे पास one one forty eight point eight आ रहा है बाई ट्वेंटी फाइव किस में, माइनस में, यानी कि यहाँ पे 25 हम देख रहे हैं। तो 25 को यहाँ पे दोस्तों हम जब डिवाइड करने जाए तो हाइट ऑफ <clears throat> इमेज हमें निकालना है, तो इसको हम राउंडिंग कर लेते हैं, ठीक है। इसको हम राउंड फिगर में 150 लिख लेते हैं बाई 25 से। अब हो जाएगा ना आराम से, यानी कि 25 छः बार में चला जाएगा, यानी कि यहाँ पे माइनस सिक्स सेंटीमीटर हमारे पास कितना निकल के आ रहा है, हाइट निकल के आ रहा है कितना, माइनस सिक्स सेंटीमीटर। यानी कि यहाँ पे निगेटिव साइन इंडिकेट ये कर रहा है दोस्तों, माइनस में घबराने की जरूरत नहीं है। निगेटिव साइन यहाँ पे ये इंडिकेट कर रहा है कि इमेज जो बनती है कनकेव मिरर में वो कैसा बनता है, वो बनता है real and inverted. Real and inverted, minus sign यानी कि इन्वर्टेड। आपको पता है यहाँ से जब ऑब्जेक्ट आएगा तो इमेज यानी कि यहाँ पे कहीं, ठीक है, इमेज यहाँ कहीं पे बनती है। तो यहाँ पे जब भी इमेज बनती है तो आपको पता है ये नीचे की तरफ, नीचे की तरफ कौन सा एक्सिस है, ये हमारा माइनस वाई एक्सिस है, एक्स एक्सिस की माइनस वाली पार्ट। इसलिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट जो रहेगी, इमेज जो बनेगी वो उल्टा बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी और रियल बनेगी। रियल क्यों बन रही है, क्योंकि एक्चुअली दो लाइन, दो रे ऑफ लाइट आके वहाँ पे मीट कर रही है, तो यहाँ पे रियल एंड इन्वर्टेड बन रहा है, यही यहाँ पे निगेटिव साइन इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास। नेचर की बात की जाए तो दोस्तों हमने यहाँ पे रियल इन्वर्टेड लिख दी, साइज ऑफ द इमेज हमने यहाँ पे निकाल लिया माइनस सिक्स सेंटीमीटर। तो ये सवाल भी हमारे यहाँ पे बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए ये दोस्तों हम देखते हैं दूसरे सवाल यहाँ पे एग्जांपल नंबर 10.3। अब हम आ चुके हैं लेंस के सवाल सॉल्व करेंगे। हमने मिरर की सवाल दो सॉल्व कर रखी है, लेंस की देख लेते हैं। तो यहाँ पे कहा गया है 10.3 में एक concave lens has focal length of 10 centimetre 15 centimetre, यानी कि कोई कनकेव लेंस है जिसकी फोकल लेंथ है दोस्तों, यहाँ पे हमें पता है focal length concave concave lens की केस में हम फोकल लेंथ दोस्तों लेफ्ट साइड में लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि जब भी कोई रे ऑफ लाइट यहाँ पे आती है तो ये यहाँ से डाइवर्ज हो जाती है। जब डाइवर्ज हो जाती है, कोई भी पैरेलल रे ऑफ लाइट आके डाइवर्ज हो जाती है, तब हम उसकी इमेजनरी डॉटेड लाइन ले लेते हैं कि नहीं, इमेजनरी डॉटेड लाइन ले लेते हैं। और ये यहाँ पे कहाँ है, ये दोस्तों फोकस वन होता है हमारा, है कि नहीं, यानी कि फोकस से होकर के जाता है। तो यानी कि फोकस यहाँ पे है तो सेंटर ऑफ यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर भी इस साइड में रहेगी, यानी कि जो हम इसकी फोकल लेंथ जो ले रहे हैं फोकस से लेकर से ऑप्टिकल सेंटर की दूरी को ही तो फोकल लेंथ कहते हैं, यानी कि ये लेफ्ट साइड में होती है, इसलिए यहाँ पे हम लेफ्ट साइड में फोकल लेंथ को लेते हैं। तो यानी कि यहाँ पे कहा गया दोस्तों इस सवाल में गिवन चीज़ आपको दी गई है, फोकल लेंथ आपको कितनी दी गई है, 15 सेंटीमीटर। आपको पता है फोकल लेंथ कनकेव लेंस के केस में लेफ्ट साइड में होती है, तो इसलिए हम यहाँ पे माइनस लगा देंगे। आगे देखिए, at what distance should the object from the lens be placed so that it forms an image at 10 centimetre, यानी कि यहाँ पे इमेज भी बना दिया दोस्तों 10 सेंटीमीटर की दूरी पे। इमेज कितने पे बना दिया गया है, 10 सेंटीमीटर की दूरी में इमेज बना दिया है from the lens. Also find the magnification produce by the lens, यानी कि आपको यहाँ पे और क्या निकालने को कहा जा रहा है, मैग्निफिकेशन। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा रे ऑफ लाइट जहाँ पे एक्चुअली मीट होती है वहाँ पे आकर के क्या बनता है, इमेज बनता है। तो यहाँ पे जो इमेज बन रही है left side of the mirror बना रहा है, यानी कि साइन कन्वेंशन के अनुसार ये भी हमारा नेगेटिव हो जाएगा, है कि नहीं। तो यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है at what distance should the object from the lens be placed, यानी कि ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस किया जाए ये पूछा जा रहा है, यानी कि यू आपको पूछा जा रहा है, यानी कि यू यहाँ पे हमें इस सवाल में निकालनी है। एफ आपके पास ऑलरेडी है। और साथ ही साथ यहाँ पे देखा जाए सवाल में आपको कहा जा रहा है also find the magnification produce, यानी कि हमें एम भी निकालनी है, तो निकाल लेंगे ना, काफ़ी आसान है। हमारे पास यहाँ पे लेंस फॉर्मूला है वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U. आपको पता है मिरर में प्लस होती है और लेंस में निगेटिव होती है, ठीक है, माइनस। तो हमें यहाँ पे दोस्तों सारी चीज़ें दी गई, यू निकालना हमें, तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं यू को, यू को इस साइड हम कर लेते हैं, तो वन बाई यू को इस साइड करेंगे तो ये प्लस में हो जाएगा और यहाँ पे one by V minus one by F, कोई दिक्कत। तो वन बाई यू निकालने हैं तो वन बाई यू बराबर वन बाई वी, यानी कि one by minus ten centimetre minus one by focal length है हमारे यहाँ पे फिफ्टीन सेंटीमीटर, ये भी हमारे यहाँ पे माइनस में, तो वन बाई यू बराबर जो होगा यहाँ पे one by minus ten minus minus plus हो जाएगा, यानी कि वन बाई फिफ्टीन, है कि नहीं। तो इसके साथ हमें क्या मिल जाएगा दोस्तों, वन बाई यू हमें यहाँ पे जो मिल रहा है वो कुछ इस प्रकार से मिल रहा है। एलसीएम हम लेते हैं यहाँ पे फिफ्टीन और ये सॉरी एलसीएम यहाँ पे हमें कितना लेना पड़ेगा, थर्टी लेना पड़ेगा, जी हाँ एलसीएम यहाँ पे हमें थर्टी लेना पड़ेगा। टेन फिफ्टीन के एलसीएम थर्टी हो गई है, तो टेन थ्री जाए, यानी कि थ्री जो होगा यहाँ पे माइनस में होगा क्योंकि साइन यहाँ पे माइनस में है, प्लस फिफ्टीन कितना टाइम थर्टी होती है, टू टाइम, तो यहाँ पे टू लिख लेते हैं। This implies one by U is equal to माइनस वन बाई थर्टी। तो इसको जब हम रेसिप्रोकल कर लेंगे तो हमें यू मिल जाएगा, यू बराबर माइनस थर्टी सेंटीमीटर, यानी कि ऑब्जेक्ट को कहाँ पे प्लेस किया जाएगा, यहाँ का, यानी कि यहाँ पे हम देखते हैं दोस्तों फोकल लेंथ यहाँ पे 15 थी, यानी कि यहाँ पे कहा जाए टू एफ वन है कि नहीं, एफ वन यहाँ पे थी, एफ वन की वैल्यू यहाँ पे 15 सेंटीमीटर है, 30 सेंटीमीटर निकला, यानी कि टू एफ वन में ऑब्जेक्ट को रखा गया। और ये वाली केस हम कनकेव लेंस की केस में ऑलरेडी कर चुके हैं, तो टू एफ वन पे क्या रहेगी, ऑब्जेक्ट को प्लेस किया जाएगा, है कि नहीं। तो निगेटिव साइन से आप समझ चुके हैं कि ऑब्जेक्ट को लेफ्ट साइड में प्लेस किया गया है। तो हमें यहाँ पे यू की वैल्यू आ गई, object should be placed at 30 centimetre from the left of concave lens, है कि नहीं, यही तो हमें निकालना था इस सवाल में। अगला यहाँ पे कहा गया था मैग्निफिकेशन निकालने के लिए, तो मैग्निफिकेशन के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या है, एच डैश बाई एच या फिर हमारे पास we by you है, है कि नहीं। तो एच डैश बाई एच से तो निकलेगा नहीं, हमें we by you से निकालना, तो m is equal to V, V हमारे पास निकल के ऑलरेडी है minus ten centimetre and U हमने यहाँ पे निकाला माइनस थर्टी सेंटीमीटर। तो टेन कितने टाइम में जाएगा और दोस्तों वन बाई थ्री टाइम में जाएगा, यानी कि मैग्निफिकेशन जो आता है हमारे पे one point one by three आता है, इसी को हम लिखते हैं जीरो पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है, जीरो पॉइंट थ्री थ्री हम यहाँ पे लिख सकते हैं, है कि नहीं। यानी कि यहाँ पे जो इमेज जो बन रही है, जाहिर सी बात है इमेज जो बनती है कनकेव लेंस के केस में, ये कैसी बनती है दोस्तों, वर्चुअल, वर्चुअल एंड इरेक्ट, है कि नहीं, वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है। तो image, image is one by three of the size of the object. यहाँ पे एक और चीज़ देखिएगा, मैग्निफिकेशन की फार्मूला इसको जब हम लेते हैं तो यहाँ पे कि साइज ऑफ इमेज जो आता है इसको हम बराबर लिख सकते हैं ना, by H is equal to zero point three three, यानी कि इसको हम ऐसे भी लिख सकते थे H dash by H is equal to one by three, one by three तो हमारे यहाँ पे मैग्निफिकेशन की वैल्यू आई थी ना वन बाई थ्री, यानी कि जो हमें यहाँ पे इमेज जो बन रही है कैसा बन रहा है दोस्तों, one by three into height of object, यानी कि ऑब्जेक्ट के वन बाई थर्ड साइज की यहाँ पे इमेज बन रही है, यानी कि इमेज कैसा बन रहा है, छोटा बन रहा है, ठीक है नहीं, वन बाई थर्ड साइज की ऑब्जेक्ट की बन रही है। तो ये हमारे यहाँ पे आ गया, क्लियर है। तो ये हमारा 10.3 भी सवाल यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल, एक और सवाल यहाँ पे कर लिया जाए। तो यहाँ पे एग्जांपल नंबर 10.4 में कहा जा रहा है ए 2 सेंटीमीटर टॉल ऑब्जेक्ट, यानी कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट की हाइट बता दी गई है h is equal to two centimetre, है कि नहीं। Object is placed perpendicular to the principal axis of a convex lens. अब यहाँ पे कौन सा लेंस लिया गया है, कन्वेक्स लेंस लिया गया है, तो कोई दिक्कत नहीं, ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पे कहीं प्लेस्ड किए होंगे, जिसकी फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर। तो आपको पता है जब लाइट रे जाती है पैरेलल लाइन तो फोकस से होके गुजर रही है, यानी कि फोकस जो हम यहाँ पे ले रहे हैं इस साइड ले रहे हैं, यानी कि इसकी फोकल लेंथ हम इसी साइड लेंगे ना, तो फोकल लेंथ यहाँ पे जो दोस्तों हम ले रहे हैं राइट साइड में ले रहे हैं, तो फोकल लेंथ यहाँ पे हमेशा ये कौन सी एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहा है, प्लस एक्स एक्सिस को, तो ये हमेशा क्या रहता है, पॉजिटिव रहता है। तो यानी कि यहाँ पे जो फोकल लेंथ हमें मिल रहा है टेन सेंटीमीटर की, ये क्या है, ये पॉजिटिव है।
अब देखिए the distance of the object from the lens is 15 centimetre, यानी कि ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट तो हमेशा लेफ्ट साइड में पुट करते हैं, तो u is equal to कितनी है दोस्तों, 15 सेंटीमीटर। तो इसको तो माइनस में लेंगे क्योंकि ऑब्जेक्ट को तो यही कहीं रखा गया होगा ना। इस सवाल में कहा जा रहा है find the nature, position and size of the image, यानी कि यहाँ पे आपको एच डैश निकालने के लिए कहा गया है, है कि नहीं। नेचर पोजीशन तो हम जानते ही है, उसके अनुसार हम निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए फोकल लेंथ है यहाँ पे 10 सेंटीमीटर है कि नहीं, तो ये हमारा फोकस हो गया। और कहा जा रहा है यहाँ पे 15 सेंटीमीटर की दूरी में ऑब्जेक्ट को रखा गया है, यानी कि 10 की डबल क्या होती है दोस्तों, 10 का डबल 20 होता है, यानी कि यहाँ पे जो हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, यानी कि यहाँ कहीं पे ऑब्जेक्ट को रखा गया होगा, ठीक है। यही यही बात है ना, क्योंकि आपको पता है यहाँ से लेकर के यहाँ तक 10 सेंटीमीटर है और इसकी ही डबल क्या होती है सेंटर ऑफ कर्वेचर, जिसको हम बोलते हैं 20 सेंटीमीटर। लेकिन ऑब्जेक्ट को यहाँ पे कितना में रखा गया है, 15 सेंटीमीटर, यानी कि ये 10 के बाद और 20 से पहले, यानी कि बीच में कहीं होगी, है कि नहीं। ये बस समझने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। आगे क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो हमारे पास दोस्तों यहाँ पे हमें क्या निकालना पड़ेगा, वी भी हमें निकालना पड़ेगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे यानी कि इमेज डिस्टेंस हमें यहाँ पे निकालनी है। तो चलिए यहाँ पे निकाल लेते हैं, लगाते हैं lens formula, one by F बराबर one by V minus one by U. तो हमें यहाँ पे वन बाई वी निकालनी है ना, तो वन बाई वी को हम कर लेते हैं बाहर और हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा one by F minus minus वहाँ जाके प्लस हो जाएगा वन बाई यू. तो वन बाई वी फिर से हम यहाँ पे देखते हैं, तो one by focal length, focal length कितनी है टेन सेंटीमीटर की, plus one by U, U हमारे पास कितना है पंद्रह सेंटीमीटर, तो माइनस पंद्रह centimetre. This implies one by V बराबर एलसीएम हम यहाँ पे दोस्तों ले लेंगे थर्टी सेंटीमीटर, है कि नहीं, और टेन थ्री जा होती है तो थ्री। अब यहाँ पे देखिए माइनस है तो माइनस यहाँ पे ले लेंगे फिफ्टीन टू जा, तो यानी कि यहाँ पे हमारा वन बाई वी आ रहा है कुछ वन बाई थर्टी, यानी कि इससे हम जानते हैं वी बराबर हमारे पास कितना है थर्टी सेंटीमीटर, किस में, प्लस में, क्योंकि हमको पता है कन्वेक्स लेंस में इमेज जो बनती है राइट साइड में बनती है कि नहीं, राइट साइड में बनती है, और राइट साइड में जब बनती है तो कौन से एक्सिस को फॉलो करेगा, जो इमेज इमेज डिस्टेंस होगी वो एक्स एक्सिस को फॉलो करेगा, इसलिए यहाँ पे प्लस हम लेकर के चल रहे हैं। तो यहाँ पे पॉजिटिव साइन क्या इंडिकेट कर रहा है यहाँ पे कि इमेज इमेज जो बन रही है वो 30 centimetre on the other side on the other side of optical centre, यानी कि इमेज यहाँ पे हम लिख लेते हैं, image is formed at 30 centimetre from the 30 centimetre, image is formed at 30 centimetre from the Next side of optical centre, O मतलब ऑप्टिकल सेंटर है कि नहीं, यानी कि इमेज क्या बन रही है, next side of the lens है कि नहीं, next side of optical centre. Optical centre हमारे यहाँ पे ऑब्जेक्ट जब यहाँ पे रख रहे हैं तो उसके नेक्स्ट साइड ये सामने वाला साइड हुआ ना, यानी कि राइट साइड भी हम यहाँ पे लिख सकते थे। तो हमारे पास यहाँ पे v का वैल्यू तो आ गया प्लस थर्टी सेंटीमीटर। अब हमें यहाँ पे इमेज डिस्टेंस निकालनी थी, है कि नहीं, तो यानी कि मैग्निफिकेशन बराबर होता है हमारे पास v बाई यू, और इसी का एक और फार्मूला होता है दोस्तों एच डैश बाई एच। तो हमारे पास यहाँ पे v बाई यू है, है कि नहीं, तो हम लिख लेते हैं v by U is equal to H dash by H dash, और एच को वहाँ कर देते हैं यानी कि एच, यानी कि साइज ऑफ इमेज हमें निकालनी है। V हमारे पास है ऑलरेडी, v कितना है हमारा थर्टी सेंटीमीटर, u कितना है हमारे पास माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर है कि नहीं, into height of object, object की हाइट कितनी थी टू सेंटीमीटर थी, तो यहाँ पे टू टाइम ये कट रहा है, यानी कि H dash is equal to कितना आ रहा है माइनस फोर सेंटीमीटर, यानी कि size of object, size of image, यानी कि इमेज की जो हाइट है वो हमारा माइनस फोर सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पे जो नेगेटिव साइन है ये क्या इंडिकेट कर रहा है, नेगेटिव साइन जो यहाँ पे ये इंडिकेट ये कर रहा है कि इमेज जो यहाँ पे बनी है वो क्या बनी है, ये बनी है रियल एंड इन्वर्टेड। इमेज कैसी बनी है, रियल एंड इन्वर्टेड, इसलिए ना जब इन्वर्टेड बनेगी तब ना वो जाकर के माइनस वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट करेगी, इसलिए यहाँ पे माइनस साइन दिया गया है, ठीक है। तो बस ये था इस सवाल में। और यहाँ पे देखा जाए नेचर, तो नेचर हमने यहाँ पे लिख लिया रियल एंड इन्वर्टेड। पोजीशन आपको पता चल गया thirty centimetre on the next side of optical centre, है कि नहीं। साइज, साइज की दोस्तों हम जब बात करते हैं तो यानी कि यहाँ पे हम देख रहे हैं दो गुना, ठीक है, दो गुना। पहले था यहाँ पे ऑब्जेक्ट की साइज दो सेंटीमीटर, अब यहाँ पे कितना बन रहा है दोस्तों चार सेंटीमीटर, यानी कि दो गुना बन रहा है, है कि नहीं। यानी कि यहाँ पे हम कह रहे हैं image formed is two into height of object, है कि नहीं। इमेज कितना बना, दो गुना बन रहा है, यानी कि दो गुना, यानी कि यहाँ पे इनलार्ज बन रही है, इनलार्ज, ठीक है, बड़ी साइज की बन रही है, डबल साइज की बन रही है, है कि नहीं। तो बस यही निकालना था इस सवाल में। तो चलिए दोस्तों बस इतना तक रखते हैं इस वीडियो में। थैंक यू सो मच हमारे साथ बने रहने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी चैप्टर के नेक्स्ट न्यूमेरिकल के साथ एक्सरसाइज के लेके। तब तक के लिए हमारे साथ बनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।